कन्नौज में Piyush Jain के बाद दो बड़े और इत्र कारोबारियों के यहाँ रेड हुई है, छापेमारी की कार्रवाई चल रही है। कन्नौज के मंडई इलाके में और छिपट्टी इलाके में, दीदारगंज में दो बड़े इत्र कारोबारी उनके यहाँ छापेमारी की कार्रवाई हुई है। इनकम टैक्स ने रेड की है और पंपी जैन, जो पुष्पराज जैन उर्फ पंपी जैन है, जो समाजवादी पार्टी के एमएलसी हैं, उनके घर में इस समय अधिकारी छापेमारी की कार्रवाई को अंजाम दे रहे हैं। पुलिसकर्मी बाहर बैठे हुए हैं पहरे पर, न किसी को आने दिया जा रहा है और न ही किसी को बाहर जाने दिया जा रहा है। घर और कारखानों पर रेड हो रही है। तमाम ठिकाने हैं, कानपुर है, कन्नौज है, सूरत है, तमाम ऐसे जनपद हैं, इलाके हैं जहां पर रेड एक साथ डाली गई है और दस्तावेजों को खंगाला जा रहा है। जो अकाउंट से संबंधी जो कर्मचारी हैं पंपी जैन के या मलिक मियाँ के, उनको बुलाया गया है और अकाउंट्स के दस्तावेज खंगाले जा रहे हैं। पुष्पराज जैन के यहाँ और मलिक मलिक जैन के घर पर छापेमारी से पहले Piyush Jain के यहाँ कन्नौज और कानपुर के उनके ठिकानों पर छापेमारी की गई थी, जिसमें काफ़ी अकूत संपत्ति मिली थी। इसके बाद सवाल उठ रहे थे कि पंपी जैन का भी नंबर आ सकता है। हालांकि रेड के बाद, Piyush Jain के यहाँ रेड के बाद चार दिन तक पंपी जैन गायब रहे थे और उसके बाद आज चूंकि टाइमिंग पर बड़ा सवाल उठाया जा रहा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में चुनाव है और आज राष्ट्रीय अध्यक्ष समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव कन्नौज आकर के अपने विरोधियों को जवाब देना चाह रहे थे और उनके लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई थी, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस से महज कुछ घंटे पहले ही इसको रेड को कंडक्ट किया गया है, छापेमारी की कार्रवाई की गई है। तमाम टाइमिंग पर सवाल उठाए जा रहे हैं और Piyush Jain की कार्रवाई के बाद पुष्पराज जैन उर्फ पंपी जैन और मलिक मियां के यहाँ एक साथ छापेमारी की गई है। छापेमारी की कार्रवाई चल रही है। देखना दिलचस्प होगा कि मिलता क्या है, क्योंकि लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं टाइमिंग पर, क्योंकि आज अखिलेश यादव कन्नौज में होंगे और कन्नौज में आकर विरोधियों को जवाब देने के पहले कुछ घंटे पहले ही ये छापेमारी की कार्रवाई कर दी गई। कन्नौज से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।